India की 1983 cricket world cup winning journey के ऊपर बनी Movie 83 का ये कोई रिव्यू वीडियो नहीं है, ये कोई रिएक्शन वीडियो नहीं है, बल्कि इस वीडियो में उस मूवी में हुई कुछ ऐसी चीज़ें जो हमारे आज का एक नॉर्मल स्पोर्ट्समैन अपनी लाइफ से रिलेट कर सकता है, जो चीज़ें उसको लाइफ में अपने फेस करनी पड़ती हैं और जिसकी वजह से वो कहीं ना कहीं हार मान जाता है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। जिस तरह उस मूवी में बताई गई हैं और सिखाई गई हैं मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ। और आप अगर उन चीज़ों को अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करोगे तो अपना एक पॉजिटिव कैरेक्टर बना सकोगे और उस कैरेक्टर को कैरी करके आपकी जो एम है, आपका जो गोल है, उसकी जर्नी को और अच्छा बना पाओगे और उसको जल्दी से कवर कर पाओगे बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ। तो चलो इस वीडियो को जल्दी से शुरू। सबसे पहला है जब उस मूवी में कपिल देव का पार्ट प्ले कर रहे Ranvir Singh कहते हैं कि मुझे ऐसे लोगों से दिक्कत नहीं है जो कि फॉरेन मीडिया में है, फॉरेन प्लेयर्स हैं, फॉरेन सपोर्टर्स हैं, और वो हमको कहते हैं कि इंडिया टीम इंग्लैंड खेलने ही क्यों आई है, ये वर्ल्ड कप जीतने का सपना तो दूर की बात है, इन्होंने आज तक इससे पहले कोई इंपॉर्टेंट मैच ही नहीं जीता है, तो फिर ये आए क्यों हैं। तो कपिल देव ने यहाँ पे कहा कि मुझे ऐसे लोगों से दिक्कत नहीं है, बल्कि मुझे उन लोगों से दिक्कत है जो लोग उस भीड़ में खड़े होकर बोलते हैं कि चलिए आप आए थे, आपने 4 में से 2 मैचेस तो जीत लिए हैं, बस इतना बहुत है, ये लोग जो कह रहे हैं इनको कहने दो, आपने 2 मैच जीता, बस हमको तसल्ली है। कपिल देव ने यहाँ जवाब दिया कि मुझे ऐसे लोगों से नफरत है जो लोग इतने कम में ही संतुष्ट हो जाते हैं, इतने कम में ही सेटिस्फाई हो जाते हैं। अगर इंडियन टीम ने 4 में से 2 ग्रुप स्टेज के मैचेस जीत लिए थे और वो आगे के क्वालिफाई करने के लिए एक डू और डाई मैच खेलने जा रही थी, वहाँ पे किसी का ऐसा बोलना कि बस जितना कर लिया उतना बहुत है भाई, इतने में ही हम खुश हैं, मुझको उन लोगों से नफरत है। तो कभी भी उससे मैसेज ये आता है कि लोग आपका कितनी भी नेगेटिविटी फैली हो, खुद का जो एम है उसको उस नेगेटिविटी की वजह से कम मत कर लो, जिस गोल के लिए गए थे उसको कंप्लीट ही करके आना। हाल ही में टोक्यो 2020 में गोल्ड मेडल जीतने के बाद जब नीरज चोपड़ा बाहर निकले तो उन्होंने सबसे पहले अपने इंटरव्यू में कहा कि अब मैं जा रहा हूं साल 2024 के ओलंपिक्स के लिए गोल्ड मेडल की तैयारी करने, जबकि हमारे पूरे देश ने उनको सुपरस्टार बना दिया, उनको मीडिया में ले आए, उनकी कॉन्फ्रेंसेज होने लगी, उनकी मीटिंग होने लगी और सब भूल गए कि उस इंसान को अभी बहुत मेहनत करनी है आगे वाले तो ओलंपिक्स के लिए। तो सेटिस्फाई हो जाना, खुद को रोक लेना और दूसरे को ये बोलना कि बस इतना कर लिया बहुत है, इसके आगे का नहीं सोचना, गलत। दूसरी जो बात है वो पूरी मूवी में बहुत बार हुई है जब कपिल देव की जो पूरी इंडियन टीम थी, उसके प्लेयर्स, वहाँ के मैनेजर्स या फिर बाकी लोग कपिल देव के सामने हर टाइम एक न्यूज़पेपर ला के रख देते थे जिसमें साफ लिखा होता था कि इंडिया गलती से मैच जीत रहा है, इंडिया तुक्के से मैच जीत रहा है, इंडिया वेदर की वजह से मैच जीत गया, इंडिया सामने वाली टीम थी वो अच्छा नहीं खेल पाई इस वजह से मैच जीत गया। इस पे जो सारे प्लेयर्स होते हैं, जो मैनेजर्स होते हैं, वो कपिल देव से डिमांड करते हैं कि आप जाइए और प्रेस कॉन्फ्रेंस रख के इन लोगों को जवाब दीजिए कि हम लोग अपनी मेहनत से जीत रहे हैं, हम यहाँ सेलेक्ट होके आए हैं, हम किसी कोटे के दम पे यहाँ पे नहीं आए हैं, हम अच्छे प्लेयर्स हैं और हम खेल के सबको हरा रहे हैं। इस बात पे कपिल देव बहुत शांति से एक जवाब देते हैं कि हम मैदान में जाके जवाब देंगे, हम वर्ल्ड कप उठा के जवाब देंगे, हम किसी को ऑन पेपर या फिर अपनी बातों से जवाब नहीं देने वाले हैं। हमारे पास भी बैट है, हमारे पास भी बॉल है, वर्ल्ड कप उठाएंगे और सब चुप हो जाएंगे। तीसरी कंडीशन आती है जब इंडिया जिम्बाब्वे के अगेंस्ट एक मैच खेल रही होती है जो कि डू और डाई मैच होता है। इंडिया को आगे क्वालिफाई करने के लिए उस मैच को किसी भी हाल में जीतना होता है। उस टाइम इंडिया पहले बैटिंग करते हुए हो जाती है 17 रन पे 5 विकेट, जिसके बाद जो क्राउड होती है वो स्टेडियम छोड़ के जा रही होती है। जो भी इंडियन फैंस होते हैं, जो इंडियन प्लेयर्स बैट्समैन आउट हो गए होते हैं, वो मुंह घुमा के नीचे देख के इंतज़ार कर रहे होते हैं कि थोड़े बहुत रन किसी तरह बन जाएँ ताकि हमारी नाक ना कटे। उस टाइम पिच की तरफ वॉक करते हैं the great Kapil Dev और इस पॉलिसी के साथ वो वॉक करते हैं जिसका नाम है नेवर गिव अप पॉलिसी, कभी हार ना मानने वाली पॉलिसी। पिच पे जाते हैं और ये बात बोलते हैं, it's not over until it's over. जब तक कोई चीज़ ख़त्म नहीं हुई है वो ख़त्म नहीं होती है। कपिल देव अपना बिलीफ सिस्टम इतना स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं उस टाइम पिच पे खड़े खड़े खुद को मोटिवेट कर लेते हैं सारी चीज़ों को सोचते हुए और देखते हुए। जितना मोटिवेशन या फिर जितना कॉन्फिडेंस जिम्बाब्वे के बॉलर्स के अंदर उस टाइम नहीं होता है, उससे ज़्यादा उस कंडीशन में कपिल देव अपने अंदर उस कॉन्फिडेंस को लाते हैं, अपना दिमाग उस सिचुएशन में भी किसी भी हाल में चलाते हैं, अपने पार्टनर्स को जो भी बैट्समैन उनके सामने होते हैं उनको गाइड करते हैं, उनको समझाते हैं और उस इनिंग्स को धीरे धीरे आगे बढ़ाते हुए खुद 175 का एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाते हैं और सिंगल हैंडली उस मैच को इंडिया को जिताते हैं और ये प्रूव करते हैं कि अगर आपके सामने पूरी दुनिया ही अगेंस्ट क्यों ना खड़ी हो, अगर आप किसी चीज़ को सच में करना चाहते हो तो आप उस चीज़ को किसी भी हाल में कर सकते हो।